देखें आज इस वीडियो के महात्रम से हम आपको उतानवाले हैं कि जो लोग दिब्यांग जन होते हैं यानि जो लोग विकलांग होते हैं तो रेलवे की तरफ से एटिकेट फोटू आइडेंटिरी कार्ड इसू किया जाता है जिससे आप भारत के किसी भी कौने में सकते हैं अगर आप ओफलान ओफलान फॉर्म फिलप करना चाहते हैं तो आप यहां से पीडियो डावलोड करके ओफलान भी कर सकते हैं तो दी मैं आपको आज ऑनलाइन प्रोसे बताएंगे कि आपको ऑनलाइन इसका कैसे अपलाई करना है तो दी आप इसन करने के लिए आपको इस पर जाना यह देखे एपिस की वैबसाइट है आप रेलवे की यह ओफिसल वैबसाइट है जो यहां से यह टिकेट जो फोटो आइडेंटी कार है वो जनरेट करती है यहां पर जाने के तो यहां पर एक ओप्शन देखने को लिए अपलाई ओनलाइन का तो आपको इसी पर किल कर देनी है जैसे यहां पर कलिक करेंगे तो देखी है आपकर सामने अपर पर éstation पूर जो भी वह ऐस्बय परण्प कर सकते हैं उसकी बादी आपको यहां पर जो पास्वर्ट बनाना चाहते है वह आंपको पूर पास्वर्ट क्रिएट्ट कर देना और उसकी डेट ओपत आपको इस बॉक्स में फिलफ कर देनी है उसके वाद या मेल है या फिर फिमेल कंडिडेट या फिर आधर है जो भी आप नेस्ट में टेक बॉक्स कर देना आपको उसके आपको यहाँ पर अपना नंबर मुबाल नंबर है जो चालू होना चाहिए क्योंकि आगे जलके इस पर एक OTP आएगा वह आपको fill up कर देना अगर alternate कोई नंबर है तो आप डाल सकते नहीं तो इसे छोड़ भी सकते हैं उसके आपको email id का option देखने को जाएगा डालना चाहा तो डाल सकते हैं उसके आपको पूरा address अपना fill up कर देना है यहाँ पर और जो आपका area का pin code देखता है वह यहाँ पर डालके आपको यहाँ पर submit कर देना आधार नमबर ही है आपका उसका नीचे आपको continue का option देखने होगा आपको यहां से continue कर देना है जैसे continue कर देंगे तो दिगे आपको बापस इसी page चलिख पा mature जाएगे अब यहां पर दिखिए आपको login ID का option देखने होगे अब यहां लोगे नारी में आपको अधान नमबर डालना और जो अभी आपने पास्वर बनाया आपको यहां पर सम्मिट करना है जैसी क्लिक करेंगे तो यहां पर रजिस्ट्रेशन स्टेप नमबर टू को आप सुना जाएगा और यहां पर देखिए आपको सबसे पहले अपना विकलां है वो आप यहां परalleyway छूट प्रिमाडपत्र तो दिएक अगर आपके पास है इन में बेखने और इस इस जिना के पात्र और अगर आप railway pass के लिए generate करते हैं तो आप इस दिना के लिए आभिधन कर सकते हैं तो दीए आपको इतने hospitals हैं अगर आपके पार नहीं है तो आप इन hospital के माध्यम से बनवा सकते हैं उसके बाद आपको पूरा एड्रेस यहां पर फिलप कर देना है उसके बाद इस छूट प् पत्त जारी करने की ती यानि किस तारीक को आपका छूट प्रमारपत इसू किया गया उसके बाद आपको यहां पर नेश्ट वाली बेटर पर किलिक कर देनी है तो तो देखिए जैसे नेश्ट कर देंगे तो यहां पर इस्टेप नमबर थर्ड खुल गया जाएगी अब य यहां पर देखिए मैंने इसका लिंक डिस्कर्शन में लगा देंगे आप वो प्रेंट को आप प्रेंट करके उस पर आपको नाम और जो होस्पीटल से आप अटेज करवाना चाहते हैं उस डॉक्टर का नाम आपको वहां पर डेटेल लिख लेनी जैसे मालू आपका यहां कर देखने को मिलेगा यह डेटेल आपको फिल आप कर लेनी है और आपको यहां पर देखिए यहां वहां पर इन्ट की मात्रें से आप इस से अटेज करवा सकते हैं और यहीं आपका कंसर्ण सेटिफिकेट बन जाएगा उसके बादिए आपको आपको आउयू प्रमार पत आयूम जैसे मालों आपको 18-18 साल पिलस हो चुकी है, इसके लिए आप आधार कार लगा सकते हैं, यहां पर दिए पैन कार्ड है, स्कूल सर्टिफिकेट है, और गवर्मेंट नेटिफिकेशन जो आपका मेंबर्स या फिर पैरामीटर्स जो भी आपके पास कुछ भी आपको सब्सक्राइब हो चुकी हैं, जैसे मालों आपका मूल लिवास हो लगा सकती हैं, उसके लिए आपको पासपोर साइज का एक फोटो यहां पर आपलोड करना, उसके आपको यहां पर सम्मेट कर देना, जैसे सम्मेट करेंगा, तो आपको सामने ऐसा डेस्पोर्ड तो देखिए आपके सामने यहाँ पर कॉंग्रेशलेशन का मैसेश हो जाएगा यहाँ पर रिकेश्ट पॉर सम्मिटेड ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर इसू फॉर इटिक्टिंग फो टॉ आइडेंट्री कार्ड वाज सक्सेस्पुली कंप्लिटेड यानि आपका यहाँ पर आपको यहाँ पर अपना अधान नमबर फिल करतेना और जैसे हैं पर चेक इस टेटिस पर किलिक करेंगे वैसली यहाँ पर अप्लिकेशन इस रिसीव यानि आपका अप्लिकेशन यहाँ पर रिसीव कर लिया गया जब आपको आइडी कार्ड इसू कर दिया जएगा तो आप यहाँ पर अपना लॉग इन करके अपना आइडी जो इटिक्टिंग फोटो आइडेंटिरी कार्ड होता है उससे आप डाउन्लोड कर सकते हैं अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करते हैं चैनल पले और वीडियो वाच कर रहे हैं सब्सक्राइ